Hello friends, welcome to Samadhan education. आज हम लोग बात करेंगे 66 BPSC एग्जाम 2020 के बारे में। तो इसका एक्सपेक्टेड Cutoff देखेंगे और ऑफिशियल आंसर की कब तक जारी होगी उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो देख लेते हैं, ये पेपर कटिंग है, इसको मैं टेलीग्राम चैनल पर डलवा दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो आगे बात कर लेते हैं कि आपका एग्जाम सत्ताईस दिसंबर को सत्ताईस दिसंबर को कराया गया था। तो इसमें उपस्थिति कितनी रही है, साठ परसेंट स्टूडेंट ने ही एग्जाम दिया है। साठ परसेंट स्टूडेंट ने एग्जाम दिया है और फोर्टी परसेंट स्टूडेंट ने एग्जाम छोड़ दिया है। तो उपस्थिति कम रही है। आगे बात कर लेते हैं, औरंगाबाद के धनहारा के बीएल इंडो पब्लिक स्कूल पर आठ सौ पचास स्टूडेंट ने पेपर लीक होने का आरोप लगाया है। तो स्टूडेंट का कहना है कि पेपर लीक हुआ है और स्टूडेंट ने परीक्षा भी नहीं दी है, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं थी। तो आप किसमें निगेटिव मार्किंग नहीं थी, तो आप Cutoff के बारे में बात कर लेते हैं कि एक्सपेक्टेड Cutoff क्या रहेगा। पहले मेल के लिए बात कर लेते हैं, इसके लिए फीमेल के बारे में बात करेंगे। तो मेल के लिए आप जनरल कैटेगरी में है तो आपका Cutoff क्या रहेगा इसके बारे में बात कर लेते हैं। निगेटिव मार्किंग है नहीं, जनरल की 95 से 98 क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। यदि आप कितने क्वेश्चन सही हैं तो आपको कोई डाउट नहीं है, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं मेल के लिए बीसी, बीसी के लिए 92 क्वेश्चन सही होने चाहिए। एससी के लिए बात कर लेते हैं, एससी के लिए 88 क्वेश्चन सही होने चाहिए। आगे बात कर लेते हैं, अभी मेल कैटेगरी की ही बात कर रहे हैं। एसटी की बात कर लेते हैं, एसटी के लिए 89 क्वेश्चन सही होने चाहिए। ईबीसी के लिए 90 क्वेश्चन सही होने चाहिए। ईडब्ल्यूएस के लिए ईडब्ल्यूएस के लिए 90 क्वेश्चन सही होने चाहिए। तो ये ईडब्ल्यूएस के लिए हो गई, ये मेल कैटेगरी के लिए बात हो चुकी है। प्लस माइनस भी हो सकता है, दो तीन क्वेश्चन प्लस माइनस भी हो सकता है, प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, क्योंकि ये एक्सपेक्टेड Cutoff है, एग्जैक्ट नहीं है कि इतना ही Cutoff जाएगा, थोड़ा बहुत घट बढ़ सकता है। अब बात कर लेते हैं फीमेल के लिए। फीमेल के लिए बात कर लेते हैं जनरल में, फीमेल जनरल के लिए 89 क्वेश्चन, एससी के लिए 88 क्वेश्चन, बीसी के लिए बीसी गर्ल्स में बीसी 86, एसटी के लिए 79। आगे बात कर लेते हैं ईबीसी के लिए 84 क्वेश्चन सही होने चाहिए। ईडब्ल्यूएस के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए 84 क्वेश्चन सही होने चाहिए। यदि आपके इतने क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने कट ऑफ बताया है, जितने क्वेश्चन मैंने बताए हैं, यदि आपके इतने क्वेश्चन बन रहे हैं, कुछ क्वेश्चन आगे पीछे भी हो सकता है, प्लस माइनस हो सकता है, दो तीन क्वेश्चन प्लस माइनस हो सकता है। अब बात कर लेते हैं कि आंसर की कब तक जारी होगी। तो एक वीक के बाद आंसर की जारी कर दी जाएगी, क्योंकि इसके बाद आपका मेंस भी होना है, ज़्यादा टाइम है नहीं। तो एक वीक के बाद आंसर किया जाएगी, उसके बाद रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो जो भी सही और सटीक जानकारी मुझे मिलती है मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करती हूँ। फिर भी कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी खबर मुझे मिलती है मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करूँगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।